यही हाल देवरिया जन्पद में भी रहा जहां जमीनी कारिकरता भी अपने निताओं के साथ सरकार की उपलब्जियों को गिनाते नहीं थग रहे थे। उत्तर प्रदेश के देवरिया जनपद में आज अखिलेश सरकार के चार साल पूरा होने पर सलेमपुर के सपा विधायक मनबोध हिया प्रसाद और उनके सैक्णों कारकरताओं ने साहिकिल चला कर अपने सरकार की उपलब्दियों को जन जन तक पहुंचाने का कारी किया इस बाबत विधायक मनबोध प्रसाद का कहना था कि प्रदेश के युवा मुखिमंतरी अखिलेश स्यादों ने अपने चार सालों में बहतरी इनकार किया जो जनता के बीच दिये गये हैं हम उनका प्रचार प्रसार कर रहे हैं जिसके माध्यम से हम 2017 का चुनाओ अग्रिम लडाई के माध्यम से जीतेंगे हम साइकिल चला कर जन जन को सपाथी नीतियों को पहुंचाने का कारी कर रहे हैं इस साइकल यातरा के उदेश हम अपने चार साल के कामों का जो जनता के बीच में दिये हैं, उस काम को परचार परशार कर रहे हैं, जिसके माध्य हम से 2017 का चुनाओ, अगर बढ़ाई के बाद हम से जीते हैंगे, इसके लिए हम साइकल यातरा संदेश के रूप में, जनता के बीच में जाकरके, साइकल संदेश स्यातरा के माध्य मसे, अब जनता को अपनी उपलाब्धी और विकास और रोजहां को बताने का काम कर रहे हैं.